Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। वीडियो पसंद आता है तो लाइक this video. Guys, एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, आप जितना रेजोनेट करें उतना रखिए। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी जोडियक साइंस के लिए भी है। ओके, स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग को। आप पर्सनल गाइडेंस के लिए मुझसे रीडिंग ले सकते हैं। नंबर आपको व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरा एक और Second Channel है साइकिक टैरो Shivi888, आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं स्पिरिचुअल लर्निंग और स्पिरिचुअल वीडियोस के लिए। Let's start your reading. आपके पर्सन की एनर्जी क्या है? ओके, प्लीज़ हरिहरा गाइड में मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं। पहली एनर्जी निकल कर आई है, पहली वर्ड चैनल हुआ है जैसी रीडिंग स्टार्ट हुई, माइंड गेम्स। ओके, यहाँ पर पहली एनर्जी ऐसी निकल कर आ रही है कि आपके जो पर्सन हैं उनके माइंड गेम्स आपके ऊपर चल नहीं पा रहे, उनके टेक्टिक्स, उनकी जो भी हरकतें, जो चीज़ें रहती हैं, जो भी वो आपके साथ माइंड गेम्स प्ले करते रहते हैं, आपको अपने हिसाब से घुमा देते हैं, अपने हिसाब से चला देते हैं, तो वो एनर्जी यहाँ पर नज़र आती है कि वो सारी चीज़ें फ़िलहाल आपके ऊपर नहीं चल रही हैं इस पर्सन की। कहीं ना कहीं आप इस पर्सन को काउंटर कर रहे हो। यहाँ पर मैसेज निकल कर आ रहा है कि मान लीजिए आप अपने पर्सन को कोई जवाब नहीं देते थे, वो जो करते थे आप चुपचाप सहते रहते थे, लगातार आप इग्नोर करते रहते थे और आप इस पर्सन के खिलाफ ना तो कुछ बोलते थे, ना ही इनसे कुछ कहते थे, ना ही आप कोई आंसर करते थे। और तो लंबे टाइम तक जब आप किसी को आंसर नहीं करते हैं और कोई लगातार आपसे कुछ भी बोलता जाता है, तो एक टाइम पर उसकी एनर्जी हो जाती है कि आप बहुत कमज़ोर हैं, आपके बस की कुछ नहीं है, आप कुछ नहीं कर पाएंगे। फिर वो अपनी मनमानियाँ बहुत ज़्यादा करने लगता है। तो ये उन्हीं के लिए मैसेज निकल कर आ रहा है। कहीं ना कहीं आपके जो पर्सन है ना, वो उन्होंने आपके साथ बहुत सारी माइंड गेम्स प्ले किए हैं। राइट now उनके माइंड गेम्स आपके ऊपर नहीं चल रहे हैं क्योंकि आप काउंटर कर रहे हो, ठीक है, आप आंसर कर रहे हो, आप जवाब दे रहे हो, आप सह नहीं रहे हो बेसिकली कि बस चुपचाप सह गए सारा कुछ। ऐसी यहाँ पर एनर्जी निकल कर आ रही है। यहाँ पर अगर आपके पर्सन आपके ऊपर कोई इल्ज़ाम लगाते हैं, कुछ आपसे कहने की कोशिश करते हैं, आपको आप अपनी की हुई गलतियों में आपका नाम फंसाते हैं, आपको फंसाते हैं, तो यहाँ पर आप इस पर्सन को जवाब दे रहे हो, आप नो बोल रहे हो। पहले जो आप सुन लिया करते थे, पहले जो आप जैसा बोलते थे वैसा मान लिया करते थे, अभी आप ऐसा नहीं कर रहे हो, यहाँ पर मैसेज आ रहा है। उल्टा यहाँ पर ये भी नज़र आता है कि आप इस पर्सन के बताए हुए रास्ते पर भी नहीं जा रहे हो। इनको ये जो भी रास्ता चुन रहे हैं, जैसे भी चुन रहे हैं, आपने इस पर्सन से कहा है अकेले जाइए, ठीक है, आपके साथ नहीं चलेंगे या फिर आपके साथ किसी भी रास्ते पर नहीं भटकेंगे।
आपका पर्सन इस चीज़ से भी हैरान है कि आप अपने आप को राइट प्रूफ करने की कोशिश कैसे कर रहे हैं। आप तो कभी राइट थे ही नहीं, आप तो अपने आप को राइट कभी मानते ही नहीं थे। मतलब आ, कोई भी परिस्थिति हो, कोई भी सिचुएशन हो, हर बार आपका पर्सन ही राइट प्रूफ होता था, क्योंकि आप कहीं ना कहीं अपने आप को कभी प्रूफ ही नहीं कर पाए। आप हर बार वही प्रूव हो जाते थे कि यस ये सही है, आप नहीं कर पाए क्योंकि आप करना नहीं चाहते थे या फिर आप डरते थे या फिर जो भी चीज़ें हों। लेकिन अब आप अपने आप को सही साबित करते हो, अपना स्टैंड लेते हो, अपने आप को बोलते हो, ये चीज़ नज़र आ रही है। ये चीज़ ना आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि आपके मतलब आपके मुंह में ज़ुबान कब से आ गई। यहाँ पर ऐसी एनर्जी निकल कर आ रही कि आप तो मुंह भी नहीं खोलते थे इस पर्सन के आगे। ओके, यहाँ पर ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपके और आपके पर्सन के बीच में आपके पार्टनर ने आपको बिखेरने की बहुत कोशिश की है। लिटरली कार्मिक रिलेशनशिप जैसी वाइब आ रही है ये। लिटरली आपके पर्सन ने आपको बिखेरने की अत्यधिक कोशिश की, बहुत कोशिश की, बिल्कुल टुकड़ों में आपको बिखेर के रख दिया। लेकिन आप वो इंसान हो जो अपने आप को समेट लिए हो, लगभग लगभग 50 60 70% तो आप समेट चुके हो खुद को। और कहीं ना कहीं जब आपने अपने आप को समेटा, अपने आप को संभाला, अपने आप को आपने दोबारा से खड़ा किया, उसी में आपके अंदर इतनी स्ट्रेंथ, इतनी पावर आ गई कि आप इस पर्सन को काउंटर करने लगे। अदरवाइज पहले आपके अंदर ना स्ट्रेंथ थी ना पावर थी, आपके अंदर बहुत ज़्यादा फियर था, तो आप इस पर्सन के जितने भी अत्याचार हैं, जो भी चीज़ें हैं, कलेश है, चीज़ें हैं, वो सब कुछ आप सहते चले गए और आप कुछ बोले नहीं। इस वजह से इस पर्सन की एनर्जी में ये है कि अब आपके मुंह में भी ज़ुबान है, आप भी बोलने लगे हो। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा मैसेज मिल रहा है कि यहाँ पर माँ, माँ की एनर्जी है आपके साथ, ठीक है, क्योंकि मुझे यहाँ पर शेर नज़र आ रहा है, उसी जैसी आकृति बन रही है, तो कहीं ना कहीं पावर तो आई है मेरे व्यूअर्स में। ओके, यहाँ पर आपके जो पर्सन हैं, आपसे उन्होंने हमेशा आ, मतलब ये ही एक्सपेक्ट किया है कि आप उनके साथ में कदम से कदम मिलाकर चलेंगे, और आप चले भी हैं। लाइक आप हमेशा इस पर्सन के साथ कदम से कदम मिलाकर चले भी हैं। आपने इस पर्सन का साथ देने की बहुत कोशिश की, रिश्ते संभालने की कोशिश की, परिवार देखने की कोशिश की, बच्चों को संभालने की कोशिश की, जैसे भी है, यानी आप रिलेशनशिप में हैं, मैरिड है, अनमैरिड है, नो मैटर, यहाँ पर आपने हर तरीके से अपने आप को संभालने की कोशिश की, चीज़ों को संभालने की कोशिश की, सेटल करने की कोशिश की।
आपके पर्सन को कभी आपसे ये उम्मीद नहीं थी कि आप इन्हें काउंटर करेंगे, यानी आप इनके आम, इनके सामने खड़े होंगे, आप इन्हें चैलेंज करेंगे, ठीक है। आपका चैलेंज ये पर्सन एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि चैलेंज उसका एक्सेप्ट किया जाता है जिससे चैलेंज देने की उम्मीद हो। आप, आपसे चैलेंज देने की उम्मीद ही नहीं थी इस पर्सन को कि आप इस पर्सन को किसी भी लेवल से, किसी भी तरीके से कोई चैलेंज दे सकते हो। ये मुझे यहाँ पर मैसेज मिला, एक आमने सामने की एनर्जी मेरे को यहाँ पर फील हो रही है। एक्चुअली आपके दिमाग की बत्ती जली है यहाँ पर, एक, एक बल्ब भी मुझे दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं आपके अंदर लाइट, ये पता नहीं क्यों लाइट का मैसेज दे रहा है, एक पर्टिकुलर वर्ड यहाँ पर चैनल हो रहा है लाइट। तो आपके अंदर वो लाइट आई है कि मैं क्यों सहूं, मैं क्यों। एक्चुअली ये कुछ इस तरीके का मैसेज है जैसे, अ, श्री हरि बताते हैं कि जितना पाप कर्म करने वाला इंसान गलत होता है, उतना ही उसको उस अत्याचार को जानबूझकर सहने वाला इंसान भी गलत होता है। लाइक वो कुछ कह नहीं पा रहा अपने, और वो सहता जा रहा है, सहता जा रहा है, सहता जा रहा है, तो वो भी कहीं ना कहीं गलत में काउंट होता है। तो सहना नहीं चाहिए, ठीक है। एक दो बार तो फिर भी चलो आपने छोड़ दिया, लेकिन हर बार नहीं। तो वो एनर्जी कहीं ना कहीं आपके भीतर आई है और ये आपकी लाइट से आई है, ठीक है। जो भी लाइट आपके अंदर आई ना, ये तब तक नहीं हो, हो पाता है किसी के साथ भी जब तक कि इंसान अपनी आप से ना जुड़े, अपनी लाइट से ना जुड़े। क्योंकि लाइट जो आपके अंदर की होती है ना, डिवाइन एनर्जी, ठीक है, वो आपको इतनी पावर देती है कि आप अकेले खड़े हो सकें, ठीक है, आप अकेले लड़ सकें, अकेले आप सामना कर सकें। तो कोई इंसान है जो लगातार सहता जा रहा है, सहता जा रहा है, सहता जा रहा है, तो उसमें इतनी पावर होती ही अगर कि वो काउंटर कर पाता तो बहुत पहले कर लिया होता, उसके अंदर होती ही नहीं इतनी पावर। लेकिन जैसे ही वो डिवाइन एनर्जीज के साथ जुड़ा, उसने अपने वो अपने को सरेंडर किया, यूनिवर्स ने उस पर काम किया, उसने अपने ऊपर काम किया, उसके अंदर ऑटोमेटिक ये लाइट आ जाएगी, ऑटोमेटिक उसके अंदर वो एनर्जी आ जाएगी, वो पावर आ जाएगी कि वो नहीं डरेगा, वो सामना करेगा। उसके अंदर से डर निकलने लगते हैं। आप कभी भी नोटिस कर लीजिएगा, बहुत सारे लोग हैं जो इनर वर्क कर रहे हैं, डर निकलने लगता है आपके भीतर से। और जैसे ही आपके भीतर से डर निकलेगा, आप सामने वाले को रोकने का प्रयास करेंगे कि अब आपकी मेरे ऊपर नहीं चलेगी, दादागिरी तो बिल्कुल नहीं चलेगी, जो आप मुझे कंट्रोल करते हो, मेरे को, अ, सहमा कर रखते हो, मेरे, मेरे ऊपर किसी भी तरीके का आप अत्याचार करते हो, कुछ भी इस तरह की चीज़ें हैं, तो आप उसको नहीं सहेंगे। वो एनर्जी यहाँ पर आप लोगों की, अ, रीडिंग में मुझे आपकी तरफ नज़र आ रही है, जहाँ पर आपके अंदर वो लाइट है ना, जो वो चीज़ आपको आपके पर्सन के सामने खड़ा किए हुए है। क्योंकि कहीं ना कहीं ये पूरी रीडिंग कार्मिक रिलेशनशिप की ही वाइब दे रही है, जहाँ पर एक तरफा आपने बहुत लंबे टाइम तक कनेक्शन को निभाया और आपके पर्सन ने आपकी कोई कद्र नहीं की है। इनफैक्ट आप इस पर्सन के हमेशा साथ में चले और इस चीज़ की इस पर्सन को लगातार आदत हो गई थी कि आप तो कुछ नहीं कर पाएंगे, आप छोड़ के कहीं नहीं भाग पाएंगे, आप तो मजबूर हैं। अगर आप हस्बैंड या वाइफ थे तो आप तो मजबूर हैं, आप तो शादी हो गई, आप तो कुछ नहीं कर पाएंगे। और आप वास्तव में मजबूर होकर दिखा भी रहे थे खुद को। ये एनर्जी यहाँ पर निकल कर आ रही है। सेजिटेरियस यहाँ पर स्ट्रॉन्ग ज़ोडिएक साइन है, सेजिटेरियस निकल कर आया है वो, ओके, सेजिटेरियस है और यहाँ पर टॉरस है, ठीक है।
देखिए यहाँ पर ऐसा नज़र आता है कि आपके पर्सन को लंबे टाइम से आपके साथ इस तरह की चीज़ें करने की आदत हो गई थी, ठीक है। आपने इस पर्सन की एनर्जी में लव तो बहुत कम फील किया होगा, ठीक है, लव तो आपने इस पर्सन की एनर्जी में कभी फील नहीं किया होगा। अच्छा, एक डिफरेंस बताती हूँ कार्मिक रिलेशनशिप में और आपको जो अपनी डिवाइन जर्नी लगती है उसमें एक, एक डिफरेंस होता है। जो कार्मिक रिलेशनशिप होते हैं ना, ये टॉक्सिक होते हैं। एक टाइम पर डिवाइन कनेक्शन में भी टॉक्सिसिटी आ जाती है, लेकिन आपको डिवाइन कनेक्शन में स्टिल लव फील होता है, ठीक है, वहाँ पर आपको लव फील होता है। आ, लेकिन जो कार्मिक रिलेशनशिप होता है ना, इसमें आपको हमेशा ऐसा लगता है कि सामने वाला बस और बस आपको प्रताड़ना देना चाहता है, उसे आपके सुख दुख से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डिवाइन जर्नी में क्या होता है, आपका काउंटर पार्ट आपसे दूर भागता है, वो आपको मतलब टॉर्चर नहीं करता, ठीक है। अगर आप नार्सिसिस्ट के साथ फंस जाओ तो वो आपको कहीं का नहीं छोड़ेगा, ठीक है। तो आप, आप अपने इंट्यूशन को ही सुनकर समझें कि आप मतलब किस रिलेशनशिप में हैं, क्योंकि नार्सिसिस्ट बहुत ही डिफरेंट चीज़ है। वो तो आपको ऐसा शो करेंगे कि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, आप उनके प्यार में पूरे डूबे रहोगे, लेकिन हमेशा आपको यूज़ करेंगे। उस व्यक्ति से हमेशा आपको एक ही वाइब आएगी कि ये मुझे इस्तेमाल करता है। नार्सिसिस्ट के साथ अगर आपने कभी भी डील किया है तो उसके साथ आपको हमेशा ये वाइब आएगी, ये मुझे इस्तेमाल करता है। अगर आपके पास थोड़ी सी भी लाइट है, थोड़ी सी भी बुद्धि है, तो आप हमेशा समझ जाएंगे कि इंसान के इस, इस इंसान ने ना मुझे कुछ नहीं दिया सिवाय मेरा, सिवाय मेरी एनर्जी को यूज़ करने के। तो वो आपकी एनर्जी को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और अ, इस्तेमाल करने के बाद उनकी तरफ से आपको रिस्पॉन्स ऐसा देखने को मिलेगा कि आप इमेजिन नहीं करेंगे। एंड then फिर से वो आपकी लाइफ के अंदर एंटर करेंगे और आपको फिर से अ, बहुत ज़्यादा प्यार, मतलब उनकी तरफ से आपको एक्स्ट्रा ओवरलोडेड प्यार जो होता है ना, वो देखने को मिलता है, ठीक है। सो वो नार्क की एनर्जी डिफरेंट होती है, कार्मिक टॉर्चर बहुत ज़्यादा करते हैं एंड, uh, ठीक है। सो ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। गाइडेंस थी। कल मैंने जो रीडिंग डाली थी उसमें काफ़ी सारे लोगों का कमेंट आया है और उन्होंने बोला है कि जो दी आप बोल रहे हो ना, वो रीडिंग में हमारे पार्टनर की एनर्जी नहीं है, वो हमारी एनर्जी है, हमारा जो पार्टनर है वो इस तरीके का इंसान है जो इस तरीके, मुझे मैंने आपको पहली रीडिंग में बोला था कि वो सबके साथ वैसे ही रेजोनेट नहीं करेगा, लेकिन दो चार लोग आए थे जिन्होंने बोला था कि हम ये गलती कर रहे हैं, हम दोबारा ये सुधारेंगे, करेंगे नहीं। तो उनके लिए ही रीडिंग थी कि जिनका बच सकता है रिलेशनशिप बचा लें, यूनिवर्स हमेशा गाइड करता है, बाकी बिगड़ेगा फिर तब तो लंबे तरीके से समझेगा संभलेगा, तो ठीक है। ओके, आपके पर्सन के बैक साइड पर बहुत ज़्यादा पेन है, ऐसा भी यहाँ पर मैसेज मिल रहा है, लाइक बैक साइड पर पेन है और कहीं ना कहीं ये मतलब ऐसी भी एनर्जी है जैसे थोड़ा सा झुक कर चल रहे हैं या थोड़े से झुके हुए हैं, बैक साइड पर बहुत पेन हो रहा है इस पर्सन को। हम्म एक्चुअली यहाँ पर कुछ ऐसा भी मैसेज निकल कर आ रहा है कि कोई आपको गिराने की अथाह कोशिश कर रहा है, अथाह कोशिश कर रहा है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि सामने वाले को गिराते गिराते आप कब खुद गिर गए आपको खुद पता नहीं चलता है। तो ये वो मैसेज भी आया है कि आपका जो पार्टनर है अगर उसने आपको ज़रूरत से ज़्यादा गिराने की कोशिश की है, नीचा दिखाने की कोशिश की, आपके परिवार को कुछ बोला है, आपको बहुत ज़्यादा गिराने की कोशिश की है, आप ये चीज़ नोटिस करेंगे कि आपके जो पार्टनर है वो खुद नीचे गिरे हुए हैं, यानी आपको गिराते गिराते वो खुद ही गिर गए, ठीक है, अपनी नज़रों में, दुनिया की नज़रों में, लोगों की नज़रों में। ये एनर्जी आ रही है। इस पर्सन की एक और घटिया आदत जो इस पर्सन की पास्ट में आपको लेकर रही है वो है आप पर नज़र रखना। ये लिटरली कार्मिक कनेक्शन की ही वाइब है। देखिए अगला, अगला मैसेज भी बिल्कुल वैसा ही निकल कर आया जैसे किसी ने आपके ऊपर बहुत ज़्यादा नज़र रखी है। तुम कहाँ गए थे, किससे मिलने गए थे, क्यों गए थे, तुम्हारा, तुम्हारे मोबाइल में क्या है, फ़ोन में क्या है, किसके नंबर है, कौन-कौन से तुम्हारे फ्रेंड्स हैं, जो इस तरीके की जासूसी करते हैं ना, जिनको अपने पार्टनर पर बिल्कुल विश्वास नहीं होता, ऐसा पार्टनर आपको मिला हुआ था। और ये कहीं ना कहीं निकल कर आ रहा है कि आपके पार्टनर ने आपको ज़रूरत से ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश की है, आपको आपके ऊपर लिटरली इस पर्सन ने नज़र रखी है, कहाँ थे, किसके साथ थे, क्या बात कर रहे थे, कितने दोस्त थे तुम्हारे, घर से अकेले मत जाया करो, मेरे साथ जाया करो, ऐसा वैसा वाले जो इंसान होते हैं ना, उनकी एनर्जी यहाँ पर दिखाई देती है। और इसी की एनर्जी को लेकर मैसेज आया है कि आपने काउंटर किया है, आपने मुंह खोला है अपना, आपने बोला है इस पर्सन को कि अभी आपका और ये तमाशा और ये सारी चीज़ें मैं और ज़्यादा नहीं सहन कर सकती, ठीक है। आपके अंदर की जो लाइट है ना वो इस चीज़ को गवारा ही नहीं कर रही कि आप इस पर्सन के ऐसी कोई भी चीज़ों को सहें, ठीक है। अब पहले जो आपके मन में डर था कि आप अकेले नहीं रह सकते कनेक्शन में, आपको इस पर्सन को झेलना ही है, सहना ही है, तो इस एनर्जी से आप बाहर आ रहे हो। कहीं ना कहीं आप वो लेसन लर्न कर रहे हो कि कोई ज़रूरत से ज़्यादा आपके ऊपर अत्याचार कर रहा है तो आपको नो बोलना ही बोलना है। आप परमात्मा पर रखकर नो बोल दें, कि ईश्वर पर विश्वास रख के नो बोल दें कि अब मैं और नहीं सह सकता, हो गया जितना होना था, ताकि आपकी आने वाली लाइफ में आप एक दूसरी टाइमलाइन में जंप करें और दूसरी तरीके की चीज़ों को अट्रैक्ट करें। क्योंकि जब तक आप इसी टाइमलाइन में हैं, इसी तरीके की चीज़ों को आप लगातार एक्सपीरियंस करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं और उसके खिलाफ आप कुछ भी नहीं बोल रहे, यूनिवर्स को भी सरेंडर नहीं कर रहे और लगातार आप सह रहे हैं, it means आप इसी टाइमलाइन में रहना चाहते हैं। एक लेसन बनेगा जो इस लाइफ टाइम में नहीं सीखोगे तो नेक्स्ट लाइफ में कैरी फॉरवर्ड होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस लाइफ टाइम में इस लेसन को लर्न कर चुके हैं, जो मुझे दिखाई दे रहा है कि आप नो बोलेंगे। अगर ज़रूरत से ज़्यादा कोई आपको कंट्रोल कर रहा है, आपकी खुशियाँ छीन रहा है, आपको आपके हक नहीं दे रहा है, तो आप नो बोल रहे हैं उस पर्सन को हमेशा के लिए, चाहे वो कोई भी हो। ओके, देखते हैं कार्ड्स आपके लिए क्या बताते हैं।
Wheel of fortune and world, यहाँ पर एक मैसेज निकल रहा है इन दोनों कार्ड से कि आपके पर्सन का जो भाग्य है आपके पर्सन से रूठा हुआ है। Wheel of fortune and world, देखिए आप लिटरली ऐसा मैसेज आ रहा है कि आप इस पर्सन की या तो हस्बैंड हैं या तो वाइफ हैं। यहाँ पर मैरिड हैं आप इस पर्सन के साथ ऑलरेडी, और आपके पर्सन ने मैरिड लाइफ में ही आपको ज़बरदस्त कंट्रोल करके रखा था। आप ना तो इनकी मर्ज़ी के बिना सांस ले पा रहे थे, ना ही आप इनकी मर्ज़ी के बिना कुछ कर पा रहे थे। इस पर्सन ने आपके ऊपर पूरा कंट्रोल किया हुआ था आपको। एंड व्हील ऑफ फॉर्च्यून और वर्ल्ड दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं इस पर्सन का जो लक है वो इस वक्त में इस पर्सन से रुष्ट है, ठीक है। ओके, एक्चुअली यहाँ पर ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपके आपके हस्बैंड और आपके वाइफ के साथ आप मानसिक तौर पे एनर्जी शेयर करते हो, मेंटल लेवल पर, इमोशनल लेवल पर, फिजिकल लेवल पर, स्पिरिचुअल लेवल पर, हर तरीके से आप सामने वाले व्यक्ति के साथ जुड़े हुए होते हो क्योंकि वो आपकी पति या पत्नी है, ठीक है। जब आप उन दो, दोनों त-, आप जब इतनी तरह से उनके साथ ऊर्जा शेयर करते हो तो आप दोनों के कर्मा जो है ना एक दूसरे के एक दूसरे के साथ बन जाते हैं। कहते हैं ना कि हस्बैंड वाइफ एक होते हैं, उनके कर्मा एक होते हैं। वो इसीलिए होते हैं क्योंकि वो इतनी ऊर्जा अपनी आपस में शेयर कर रहे होते हैं कि उनके चक्रास जो हैं एक दूसरे से, एक दूसरे की एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं। तो सामने वाले के चक्रा नेगेटिव है तो आप उनकी एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हो। तो जब आप दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्शन में रहते हो लंबे टाइम तक, तो आपकी एनर्जी, आपकी अच्छाई का प्रभाव आपके हस्बैंड को देखने मिलता है, आपकी वाइफ को देखने मिलता है, और उनको उनकी भी चीज़ें you know protected रहती हैं, ठीक है, उनकी भी चीज़ें बची हुई रहती हैं और आपसे उनका भाग्य चलता है आपकी एनर्जी से। लेकिन उनका अहंकार इस चीज़ को मानता नहीं है कि आपके साथ एनर्जी शेयर करने की वजह से उनकी लाइफ ये इतनी सही चल रही है, ठीक है। जैसे बहुत अच्छा एग्जाम्पल देती हूँ मैं, पा-, पहले के टाइम में कुछ आ, असुर पत्नियाँ हुआ करती थी, बहुत ही ज़्यादा पतिव्रता रहती थी वो। तो जैसे हम जलंधर की बात कर लें तो उनके जो हस्बैंड रहते थे उनको इतनी आसानी से ईश्वर मान नहीं पाते थे, यानी कि देव देवता जो रहते थे वो इतनी आसानी से उनको नहीं मार पाते थे। कारण क्योंकि जो वाइफ रहती थी वो बहुत ही ज़्यादा भक्ति करती थी, पति पतिव्रत धर्म धारण करती थी, जिसकी वजह से उनके हस्बैंड पर कोई आँच नहीं आती थी। यानी कि आपके हस्बैंड और वाइफ आपके प्रोटेक्शन होते हैं, ठीक है। और अगर आप उनको ही आ, मतलब गलत तरीके से ट्रीट करते हो या गलत तरीके से उनको आप उनके साथ बदसलूकी करते हो या फिर आप उनके साथ किसी भी तरीके की चीज़ें करते हो तो आपका भाग्य रुष्ट होना तय है, ठीक है। जो जिन जो अपनी हस वाइफ पर हाथ उठाते हैं या फिर अपने हस्बैंड को आप किसी भी तरीके से अब्यूजिव वर्ड बोलते हो, तो कहीं ना कहीं इस तरीके के मैसेज निकल कर आ रहे हैं। और आपके पर्सन की स्थिति अब ये है कि बनते बनते काम जैसे इस पर्सन के बिगड़ रहे हैं, ये अपनी चीज़ों को प्रोटेक्ट करने की बहुत ज़्यादा कोशिश करते हुए यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। आपके पर्सन का आकर्षण भी आपकी तरफ नज़र आता है, ठीक है। जो आकर्षण पहले नहीं था वो आकर्षण अभी दिखाई पड़ता है इस पर्सन की एनर्जी में, ठीक है। जो कदर पहले नहीं थी इस पर्सन की आपके आपके लिए इनकी नज़रों में, वो अभी दिखाई पड़ती है। और ये कारण है कहीं ना कहीं आपके इस पर्सन को ऐसे इंट्यूशन इनके गाइड करते हैं या इस तरह की चीज़ें बताते हैं कि आज ये जो चीज़ें इस पर्सन की लाइफ के अंदर हैं और जिस तरीके से आप इस पर्सन को काउंटर कर रहे हो, कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें इस पर्सन की इसी की वजह से हुई हैं। लाइक आपने जो कुछ भी सहा है इस पर्सन के साथ रह के, ठीक है। ऑब्वियसली बात है आपका कोई ना कोई कर्मा ऐसा ज़रूर रहा होगा जो आपने इतने लंबे टाइम तक अपना मुंह नहीं खोला और आप सहते चले गए। लेकिन एक टाइम के बाद जब अपना कर्मा आप रिलीज़ कर लेते हैं या फिर आप कार्मिक लेसन you know learn कर लेते हैं तो आप काउंटर करना स्टार्ट कर देते हैं। उसके बाद आप सहते नहीं हैं और जब आप सहना बंद कर देंगे सामने वाला कहना बंद कर देगा और जब तक आप सहते रहेंगे सामने वाला कहता रहेगा। एक बहुत स्ट्रॉन्ग लेसन था यहाँ पर जो मेरे व्यूअर्स ने लर्न किया, जिनके साथ भी रीडिंग रेजोनेट करे, क्योंकि यहाँ पर ऐसी एनर्जी निकल कर आ रही है विद फोर ऑफ कॉइन्स कि आपके पर्सन अपनी चीज़ों को बहुत प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्हें लग रहा है सब कुछ छूट रहा है उनके हाथों से, सब कुछ उनके कंट्रोल से बाहर जा रहा है, सब कुछ उनके अंदर से बाहर निकल कर जा रहा है, जो वो हर चीज़ में रहता था ना उनकी कंट्रोल करना, ठीक है। राइट नाउ उन्हें इस तरह की एनर्जी फील हो रही है, ये मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। Okay, W E R H X Y number है सिक्स फोर थ्री। ओके, हम्म, अपने फीडबैक आप comment section में लिख सकते हैं। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे व्हाट्सएप करते हैं, कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.